प्रग्या का सवाल है एक फर्जी केस बनाया गया था हिंदू टेरर के नाम से भगवा टेरर के नाम से दुनिया भर में भारत की संस्कूरुति को बदनाम करने का प्रयास किया गया था जब कौड की अदालतों में केस चला इसको फर्जी पाया गया दो केस के अंदर सब बरी हो गए सवाल तो वो है कि समझोता बलाश में स्वामी असिमानन्द और बाकी सारे लोगों को एक्क्यूस बना कर फर्जी केस रजिस्टर किया तो समझोता बलाश करने वाले लोग कहा है जो पहले पकड़े गए तो वो एक्क्यूस को किसने छोड़ा जिनों ने पहले पकड़े हुए सच्चे एक्क्यूस को छोड़ा है वो टेरिरिजम का सपोर्ट करने वाले लोग है हम नहीं है